आज की painting बहुत ही ख़ास है क्योंकि ये painting एक बेहतरीन आर्टिस्ट Ravi Ji की है, जिन्होंने रिसेंटली मुझे एक portrait painting बना के मुझे गिफ्ट किया था। ये मेरा ही पोर्ट्रेट है और ये बहुत ही बेहतरीन बना है। एक्चुअली thank you शब्द बहुत ही कम है इसके लिए। तो thank you so much Ravi ji. और मुझे लगा कि मैं Ravi Ji का ही एक पोर्ट्रेट बनाऊं क्योंकि उनका चेहरा भी बहुत ही अच्छा है देखने में और स्पेशली उनका हेयर्स मुझे बहुत पसंद आता है। तो इनिशियली आप लोगों ने देखा होगा, अगर मेरा आप लोग ट्यूटोरियल पहले देखे होंगे, मैं Burnt Umber के साथ एक पोर्ट्रेट का जो इनिशियल लाइंस होता है, इंपॉर्टेंट लाइंस होता है, उसको प्रिजर्व करने की कोशिश करता हूँ। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मैंने ट्विस्ट डाला है। यहाँ पे मैंने Burnt Umber के साथ Yellow Ochre और वाइट दोनों को मिक्स करके जो इनिशियल अंडर painting है उसको मैंने बना लिया है। इस स्टेज में आप लोगों को यह ध्यान रखना है, जितना क्लोज हो सके ओरिजिनल painting के साथ, रेफरेंस के साथ, आप इसी स्टेज में कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए। ये स्टेज अगर आप कंप्लीटली कर लेंगे, ऑलमोस्ट 80% आप लोग का काम बन जाता है, तो आगे का काम भी बहुत ही आसान हो जाता है। ठीक है, तो ये सिर्फ टीन कलर आपको चाहिए। अगर आप Yellow Ochre इस्तेमाल नहीं भी करना चाहते हैं फिर भी Burnt Umber और वाइट से काम चल जाएगा। और मेरा मेन पैलेट रहेगा बहुत ही सिंपल। यहाँ पे मैं Yellow Ochre का इस्तेमाल कर रहा हूँ, Burnt Umber तो ओरिजिनली था ही, और ब्लू में मैं Ultramarine Blue इस्तेमाल कर रहा हूँ, और रेड में मतलब दो रेड होगा, Scarlet Lake होगा, Crimson Lake होगा, और मैं और एक, अ, आपका ऑरेंज ऐड कर रहा हूँ एक्स्ट्रा, आप नहीं भी करने से चलेगा। और इनिशियली मैं क्या करता हूँ, जो डार्केस्ट डार्क एरिया है स्किन टोन का, जो डार्क एरिया है उसको कैप्चर करने की कोशिश करता हूँ। और यहाँ पे भी मैं सेम चीज़ कर रहा हूँ। अभी मेरा ब्रश काफ़ी फ्लैट है, मैं डिटेल ब्रश पे अभी नहीं गया, तो आप देख सकते हो कि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि डार्क एरिया को मैं पहले करूँ। उसके बाद मेरा शिफ्ट इमीडिएटली हो जाता है। मैं इसके ऊपर बहुत ही लाइट कोट कलर का ऐड कर रहा हूँ। ये फाइनल कोट नहीं है, लेकिन ऑलमोस्ट थोड़ा सा सेचुरेटेड कलर है इसमें, आप लोग देख सकते हो। ये ओरिजिनल कलर नहीं है, बाद में फिर, फिर से इसके ऊपर काम करने वाला हूँ।
और यहाँ पे मैंने जो ब्रश इस्तेमाल किया ये हॉग हेयर है, फिलबर्ट टाइप का, साइज़ 4 या 5। और हेयर्स के लिए भी आप देख सकते हो कि मेरा पैलेट सेम है। मैं थोड़ा सा ग्रेइश कलर का इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसके लिए मैं ब्लैक इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। ओरिजिनल जो Ultramarine Blue Burnt Umber है उसके साथ ही थोड़ा सा मैंने वाइट इस्तेमाल करके किया। और अभी आइज़ का एरिया में कर रहा हूँ तो सेम ब्रश अभी मैं अप्लाई कर रहा हूँ। अभी तक मैंने डिटेल ब्रश इस्तेमाल नहीं किया इस पर। अभी थोड़ा मैं हाइलाइट्स के ऊपर काम रख कर रहा हूँ, आप देख सकते हो। लिप्स का कलर बेसिकली थोड़ा सा पर्पलिश है एज तक, वहाँ पे मैंने Ultramarine Blue और क्रिम्सन का इस्तेमाल किया था थोड़ा सा। और अगेन मैं हेयर्स पे चला गया। मेरा शिफ्ट होता रहता है, मतलब एक जगह कंप्लीट बिना कंप्लीट किए मैं दूसरे जगह पे शिफ्ट कर जाता हूँ, फिर से उस जगह पे मैं वापस आ जाता हूँ। तो ये मेरा टेक्निक है, आप लोग का थोड़ा सा अलग हो सकता है। अभी हेयर्स में जो कलर मैं ऐड कर रहा हूँ ये एक मिडिल टोन है और इसके लिए भी मैं सेम कलर इस्तेमाल कर रहा हूँ जो कलर इनिशियली मैं बियर्ड के लिए किया था। अगेन मेरा फोकस आई के ऊपर चला गया। अभी थोड़ा सा डिटेलिंग देने की कोशिश कर रहा हूँ एक नायलॉन राउंड ब्रश से। ये काफ़ी बड़ा है लेकिन पॉइंटेड है और ये कोई स्पेशल ब्रश नहीं है, कहीं पे भी मिल जाएगा ऑफलाइन भी आप लोग को। एक सिंपल सा ब्रश है। और मेरा बैकग्राउंड कलर भी ऑलमोस्ट हेयर्स के कलर के आसपास ही है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मैंने क्रिम्सन का भी इस्तेमाल किया और बहुत ही ब्रॉड ब्रश से कर रहा हूँ। मुझे थोड़ा सा टेक्सचर भी चाहिए बैकग्राउंड में। अभी क्लॉथ के लिए जो कलर मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, एक्चुअल ये कलर क्लॉथ का नहीं है, लेकिन ये एज ए बेस कोट काम करेगा। जब इसके ऊपर मैं light colour yellow colour add करूँगा तो बीच-बीच में जो जगह मैं छोड़ के जाऊँगा वो एज ए शैडो दिखाई देगा बाद में। तो इनिशियली मैं एक रैंडम कलर ऐड कर दिया यहाँ पे। अभी तो पूरा डर्टी दिख रहा है। तो अभी मेरा काम है जो हाईलाइटेड एरिया है उसको देना, और उसके लिए मैं जो इनिशियल जो ब्रश इस्तेमाल किया था फाइव, साइज 5 वाला फिलबर्ट हॉग हेयर, वही इस्तेमाल कर रहा हूँ।
अगेन मैं जो मिड टोन है हेयर्स का, मतलब डार्क भी नहीं लाइट भी नहीं, बीच का जो कलर है उसको मैं अप्लाई कर रहा हूँ पूरे हेयर्स में, क्योंकि इसके ऊपर मैं बाद में हाईलाइट करने वाला हूँ। अभी आप देख सकते हो मैं एक ऐसा एक ब्रश लिया जो एक्चुअली टोन्ड आउट ब्रश है, ख़राब हो चुका है, लेकिन हाईलाइट देने के लिए काफ़ी अच्छा है। मुझे हेयर्स का टेक्सचर चाहिए इस स्टेज में, ना कि इंडिविजुअल हेयर्स। मुझे इंडिविजुअल हेयर्स ड्रॉ नहीं करना है। और मैं बीच बीच में कभी कभी Fan brush का भी इस्तेमाल कर लेता हूँ, काफ़ी आसान होता है इसको इस्तेमाल करना और इसके साथ टेक्सचर को ऐड करना, स्पेशली हेयर्स के लिए। ये साइज़ फोर है मेरा, तो देख सकते हो बहुत ही आसानी से आप हेयर्स का टेक्सचर भी यहाँ से बना सकते हो। और फाइनली कुछ डिटेल हेयर, ये पॉइंटेड ब्रश नहीं है लेकिन टोन्ड आउट ब्रश है, मतलब ख़राब हो चुका है। तो इससे जैसे कि ग्रास का इफेक्ट डाला जाता है एक लैंडस्केप painting में, मैं हेयर्स का कर रहा हूँ यहाँ पे। तो हेयर्स बियर्ड्स इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, आपको पेशेंसली करना होता है। तो अगेन मैं आई के एरिया के डिटेल के ऊपर गया, जैसे कि हाईलाइट का एरिया मैंने किया अभी सेम ब्रश से, वही नायलॉन ब्रश पॉइंटेड वाला, और अलग से कोई ब्रश इस्तेमाल नहीं किया, कोई स्पेशलिटी ब्रश नहीं है अभी तक। और हाँ, ये मेरा फर्स्ट वीडियो है voice-over में। अगर आप लोग को ये पसंद आता है डेफिनेटली कमेंट्स में बताइए। और कोई सवाल अगर आप लोग का है आर्ट रिलेटेड, कोई चीज़ आप लोग को सीखना है, अगर कोई सब्जेक्ट में मुझे और Videos बनाना है तो डेफिनेटली आप लोग कमेंट्स में लिखिए, मैं कोशिश करूँगा उस सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने के लिए। फाइनली मैं रिगर ब्रश इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप देख सकते हो एक पॉइंटेड राउंड ब्रश ही है, थोड़ा सा लंबा होता है, थोड़ा सा स्टिफ है, तो इससे ना एक एक हेयर्स को दिखाया जा सकता है। तो फाइनली एक दो ऐड करने से ना काफ़ी अच्छा फील आता है, जो वॉल्यूम दिखने में अच्छा लगता है हेयर्स का। और अगेन उसी ब्रश से मैं कर रहा हूँ अभी, देखिए एक दो हेयर्स का टेक्सचर आने के लिए एनफ है। चाहे तो इसके ऊपर आप और दो तीन घंटे लगा सकते हैं इसको फिनिश करने के लिए, लेकिन हर एक आर्टिस्ट को एक painting को स्टॉप करने का अलग-अलग टाइमिंग होता है। तो मेरे लिए तो ये फाइनल painting है, तो ये फाइनल रिजल्ट है, आप देख सकते हो। So thank you for watching this. और ऐसा ही Videos अगर आप लोग को देखना है तो इस, इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए। Thank you so much.